पंजाब जॉब्स अकेडमी देखवारी फिरतों थोटा सारे अंदा स्वागत कर देयां थोन सारे नों पती है के पंजाब और अधे पी ट्री प्लस भी दोना दे ही एक्जाम सिर्थे आये होएने अधे जेडे बच्चे ने एक वार भी कोई भी एक्जाम दिता होया थोनों पता ही है के कॉमन इंग्लिश दे कॉशन थोड़े वेपरादे विच पुछे जान देने इंग्लिश तो पंजाबी दी ट्रांसलेशन पंजाबी तो इंग्लिश दी ट्रांसलेशन एंवे दे कॉशन थोड़े वेपरादे विच बान देने कोशिश नहीं करांगे, सारा tense chart आज जिदी वीडियो देवेची अपना cover करांगे एदे notes बना के रख लेओ, एक दो बारे रिवाइज कर लेओ, थोड़े दमाग देवेचे सारा tense chart है बैठ जाना, ठीक है जी, शुरू करदें आपना बेसिक फंटा क्लियर करने लिए, इंगलिश दा बिल्कुल बेसिक है, tense chart जेड़ा के थोनू आउना चाहिएदा, बहुत जरूरी है tense, यानि कि time, time किने तरहांदा होंदा, time mainly तरहांदा होंदा है पहला present time, जेड़ा की होन चल रहा है दूसरा past time, जेड़ा पिछे लंग चुक्या जिनू पूध काल कहने है अते तीसरा होंदा है, future जेड़ा की अग्या आएगा, जिनू पुख काल कहने है present यानि वर्तमान, जेड़ा की होन चल रहा है, वर्तमान past यानि की पूध काल जेड़ा पिछे लंग चुक्या पूध काल अते future यानि की पूध की जेड़ा के अग्ये आएगा, ठीक है जी ठीक है दोस्तों, अग्ये इना नू अलग अलग 4-4 हिस्स्यां दे विच बंड़ा जानदा है प्रेजेंट नू भी 4 हिस्स्यां दे विच बंड़ा जानदा, past नू भी अते future नूब लिचे देख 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 देंआं, एक एक करके सारे नू डिसक्स करांगे सब तो पहला देख देया present tense present tense नू चार हैसेंग विच बंडाया जानदा present indefinite, present continues, present perfect अते present perfect continues उमीद करना थो नू बिल्कुल भी पता नहीं लग जाओना ठीक है? कोई गल नहीं चल देंगे past एकवारी past भी देख लो पास्ट नूँ भी चारे सेंज बन देंदा, पास्ट इंडेफिनेट, पास्ट कॉंटिनूज, पास्ट पर्फेक्ट, पास्ट पर्फेक्ट कॉंटिनूज, सेम ही है बिलकुल, ठीक है जी, फ्यूचर भी एक बार देख लेने हैं, फ्यूचर नूँ भी चारे सेंज बन future continuous, future perfect, future perfect continues. ठीक है दोस्तों? मतलब कि तिन्नों ही t uz acost इन्ना दे जड़े अगे पाट ने उछों एक को ही ने, सिर्फ past, present अते future ने फर्क होँँदा indefinite, continuous, perfect अते perfect continuous चार ही हिस्से ने जड़े 3 ヤend grammat दे बन देने एक करके अपनी नोटबुक दे बनाना चाहों था किमे बनाना है तुसी जेड़ी थोड़ी किसे भी नोटबुक दा डवल पेज होंदा है डवल पेज तुसी ओदे उपर लेके जेड़ है टैंस चार्ट बनाना है चार हिस्से तुसी एमे कर लेने तिन हिस्से एमे कर लेने ठीक है जी प्रेजन्ट पास्ट फ्यूचर इत्थे तुसी लिख लेने ने उनना दे इंडेफिनेट इंडेफिनेट कंटिन्यूज परफेक्ट परफेक्ट कंटिन्यूज एमे लिखके उनना दे फिर तिन्ना दे ही तुसी जेडा जेडा भी तुसी लिख्या ओधे नीचे एक वर मैं तुन अपना भी टेंस चाड़ ओधी फोटो मैं तुन टेलीग्राम चैनल ते शेर कर दूगा अग्ये चलन दो पहला तुसी ए देख लो कि ज़िए सेंटेंस होंदेने सेंटेंस किने तरहादे होंदेने नॉर्मली सेंटेंस तिन तरहादे सेंटेंस बन देने मतलब चहे प्रेजेंट होवे चहे पास्ट होवे चहे फ्यूचर होवे इंडेफिनेट होवे या कॉंटिनूज परफेक्ट होवे या परफेक्ट कॉंटिनूज से तिन्द तरांदे यह बन देने, पहले बन देने, simple sentence, simple sentence होंदा मतलब जिमे, normally कहने है, ओ खानदा है, ना रहा है, गा रहा है, ओ जा रहा है, ठीक है, एह होंदेने, simple sentence, उस तो बाद, दूसरे होंदेने, negative sentence, negative होंदेने, ना वाचक, ना वाचक मतलब की, ओहो, नहीं जानदा, या ओ नहीं जा रहा है, उने नहीं जाना, ए सारे की होजिन देने, एह नावाचक sentence होजिन देने, तीसरे होजिन देने, interrogative जिना नहीं अपपा, question वाचक या प्रशन वाचक सेंटेन्स कहने हैं, ठीक है जी, question वाचक मतलब किसे नो question पुछ रहा है, की तू परदा है, या की त जावेगा कि तु स्कूल जाना है यह सारे की हो जिन देने पहले सिंपल सेंटेंस दूज्जे नेगेटिव सेंटेंस तीसरे कॉश्चन वाचक तिन्द तरांदे सेंटेंस जेड़े बन देने ठीक है जी होना पर शुरू कर देया एक एकदा ऑपरेशन सब तो पहला है अपने पुचल ले ओ स्कूल जाना है नॉर्मली तो नोप पुचल ले कि ओह स्कूल जाना है ओहो स्कूल sentence दी देखो वाकदे अंत दे विच दा ने है दी है देहन ऊँदा versus देहन आगया औहो sentence present indefinite sentence होएगाava वो दुई बनाना के दो पाताना के में पाता है हो दे जो अन्यमिद की बनाना के में है हो दे लिज्दित सिंपल फ़र्मूला यह लग दा है के ओहो स्कूल जानदा है इह ओहो है जेड़ा इह सिंगल है ना ओहो सिंगल है कल लाई है ता इधे अपा जेड़ी वर्ब दी फॉर्म है ओधे नाड़ S E A E S लावांगे जे पलूरल होवे पलूरल मतलब की बहुँ वाचन होवे ता अपा ओधे नाड़ कोई भी S E A E S नहीं ल स्कूल, he goes, go वर्ब दी फॉर्माना ओदे नड़ पाँ एस लाता, goes to स्कूल, simple sentence बान गया ना, बिल्कुल, जे हुन ए दी जगाते, में हुन दा की, ओहो स्कूल, जानदा है दी जगाते हुन दा की, ओहो स्कूल जानदे हन, ओहो स्कूल जानदे हन, ता होँन की हो गया एह है, बहु वचन हो गया, बहु वचन हो गया ना, तब बहु वचन दे लिगा अपा की यूज करांगे, सिर्फ सिंगल वर्ब फॉर्म यूज करांगे, ओदे नारब अपाँ, S.E.A.E.S. नहीं लामाँगे एथे की यूज़ करांगे अपां एथे यूज़ करांगे दे गो टू स्कूल एथे S.E.A.E.S. नहीं यूज़ करांगे ठीक है? एक वर दोड़ा तो देखो वाक दे अंत दे विच ओंदा है दा है, दी है, दे हन सिंगुलर जड़ा सेंटेंस होगा सिंगुलर ओदे विच अपा वर्बदी पहली फॉर्म देनार S.E.A.E.S. यूज़ करांगे पलूरल दे लिए सिरफ वर्बदी पहली फॉर्म यूज़ करांगे ओदेनार S.E.A.E.S. नहीं यूज़ करांगे पिछान ना कि मैं SIMPLE है बिलकुल इन अबक्दा तुसी पिछान नहीं साकते हैं करे केड़ा S.E.A.E.S. अखे केड़ा plural है plural मतलब हैं बहुप बच्छन केड़ा बहुप बच्छन है सिंपल सेंटेंस हो गया उस्तों बाद कर लेने हैं उस तो बाद गल कर लेने अपा negative sentence दी negative sentence दे विच देखो negative हुंदा है ना वाचक अपा की दिखे ऐसी ओह स्कूल जानदा है ओह स्कूल नहीं जानदा है ओह स्कूल नहीं जानदा है स्कूल नहीं जानदा है या नहीं जानदा या नहीं जानता है एक कोई गला है ना नहीं जानता तो इते अपागी used करांगे जेता आज भे singular तो singular तो singular थे लिए discussing लोग एपा यूज करांगे तो झिर आज अजे theory करांगे डुनाट जेता आजे singular थे लिए looking नहीं रहोना सिर्फ डू नौट या ड़स नौट अधे वर्बदी कली फॉमलाओनिया जिमें हुन मैं तो नो सेंटेंस पुच्छा सी के ओहो स्कूल नहीं जानता है ता इनू तुसी की भी बनामोंगे He Does Not Does Not Go सिर्फ गो सिर्फ गो आगाए ना S E A E S में ही लामागे दिना सिर्फ वर्बदी पहली फॉमलाओनिया दी गो तू स्कूल ठेक है जी जे ही दी जगाते आ गया दे मतलब की इते मैं तो नो पुच्छ ऐसी ओ स्कूल नहीं जानदा है हुना गया कि ओ स्कूल नहीं जानदे हन ता ओ दी जगाते तुसी डजनाट नहीं फिर तुसी लाओंगे डू नॉट ओह स्कूल नहीं जाने हैं, दे डू नाट, दे डू नाट, एक बारी एवी देख लो, केड़ा की देली यूज़ होंदा है, बिल्कुल बेसिक जाए पार, चलो जै किसे बच्चे नहीं पता, देखो एक बार, यूज़ होंदा है, इस टैम कोई मुंडा आपके से लड़के जी गले कर दे आता ही, बॉए देली, सिंगल कुडी देली, गर्ल, ठीक है जी, दे ज़दा देली, ज़दा कुड़ीया होंड़ बन्र देली, यूज़ कर देली, बहुँ वचन देली ठीक है वी असीं यू मतलब असीं यू यू तुसीं यू चाहे एक होवे चाहे जादा हो नो दोना देली यू लगेगा अते यू दे नार जेड़े रूल लगणगे वह बहुँ वचनार लगणगे चाहे तुसीं एक नार केसे नार लगा लगा रहे हूं अपने कोड़े मैं उमीद करता है कि थोड़ा या समझ लागया होना जी पूरी तरह नहीं था थोड़ा या समझ लागया होना अपनी बिच बिच रिवीजन होन दी रहेगी तुसी टेंशन नालो तो उनों सारा क्लियर हो जाना ठीक है नेगेटिवी तुसी नहीं समझ लिए होंगे खुन गल कर लेनिया प्रशन वाचक दी प्रशन वाचक सेंटेंस देखो की हो स्कूल जानदा है की हो स्कूल जानदा है स्कूल जानदा है ता एदे विच तुसी की करना है देखो एदे विच दू या डज वाच दे शूरू चाएगा डू या डस वाकदे शुरू चुक दो जाएगा जेता है सिंगुलर सिंगुलर दे नाल आएगा डस वाकदे शुरू चाजएगा सिंगुलर दे नाल डस वाकदे शुरू चाजएगा अते जे प्लूरल है बहुत वाचन है तो ओदे लिए डू बाग दे शुरू दे विच चाजेगा जह मैं सेंटेंस तो नो देता होया एदे विच सिंगल है ना है कियो स्कूल जानदा है जानदे है न नी ता एदे लिट उसी की यूज़ करोंगे डज ही डज ही गो टू स्कूल गो टू स्कूल जह एदे विच नेगेटिव सेंटेंस भी बाढ़दा है तो ओदे लिए भी कंफ्यूज नहीं होना कि यह स्कूल एथे मनलो पुछला थो नहीं जानदा है कि यह स्कूल नहीं जानदा है ता एदे लिए तुसी की यूज़ करना है ता इथे यूज़ करोंगे सद्धा जेटा डिसकेशन गुरुप ओदे विच तुसी मैसेज कर सकते हैं तो नू जित्थे तक हो सके तुनू सारा समझाओन दी कोशिश कीती जाएगी ठीक है जी सिंगल दे ली डू अगे लग जाना अते प्लूरल दे ली डू अगे लग जाना ठीक है जिस टैम तुसी डू अते डू अधे दा परियोग करना है ओस समय ते मतलब नेगेटिव ते इंटेरूगेटिव दे विच औस समय ते तुसी जड़ी वर्ब दी पहली फॉर्मा उदे प्लाई एस या इस नही लोना इंडेफिनेटर अप supply कर चुक हैं तो तुन प्रेजऑन दे विच जी तोड़ी जी दिक्कत उन्ही है क्योंकि जो प्रेजऑन माघ ते प्टित गया ना पास्ट थे रहे हन या रहा है जदों वाकदे अंतले विच एमें आगया तो सी पिशान कर लेने है कि एहे सेंटेंस की है एहे प्रेजेंट कॉंटिन्यू सेंटेंस है जिमें ओहो स्कूल जा रहा है एक को सेंटेंस बदल लेगी है ओहो स्कूल नहीं जा रहा है ओहो रोटी खा रहा है ओहो खाना खा रहा है सिंगुलर आ गया ना रहा है ठीक है जी हून देखो इदेली की रूल बन देने जिस टैम वाकदे विच आज वे रहा है रही है ता ओहो प्रेजेंट कॉंटिनूट सेंटेंस सुन्दा ओदे विच तुसी हेल्पिंग वर्ब यूज करना है इज एम या आर अते ओदे ली तुसी यूज करनी है वर्ब दी पहली फॉर्म देनल आई एन जी आई एन जी तो तुसी काफी कन्फियूज हो रहे होंगे काफी टाम दे देखो helping verb यूज़ करना तो सही is mr is यूज़ करना तो सही is यूज़ करना तो सिंगल देनार is जित्थे single form होए कोई भी he she it mohan shon जो भी है ठीक है m यूज़ करना तो सही जित्थे i लग गया होए i देनार m अते r r तो सिंगल देनार जित्थे बहुआ वाचन होए जिमें दे वी अवर इना देनार तो सही यूज़ करना है r r की हूज़ करना पताला क्या होना वर्बदी पहली form देना आई आने जी होन देखने हैं पंज़ड़ा sentence पे छेपा लिख्या सी किसी के मोहन की कर रहा है मोहन की होगी कर रहा हूजा है ना कोई भी लिख दिने हैं चलो राम खाना खा रहा है राम खाना खारेहा है रहा है खाना खा रहा है राम ठीक है जी तरह राम खाना खा रहा है सिंगल है ना राम खाना खा रहा है तो इदेली तो से की यूज़ करना है राम राम इस टीपिकल जा सेंटेंस ले ले लिए वैसे राम इस टेकिंग मील टेकिंग मील ठीक है मील की हो गया खाना हो गया राम राम इज सिंगल सीना हो देना अपना इज लाता टेक टेक देना अपना पहली फॉर्म देना लाता आई एन जी राम इज टेकिंग मील देखो देखो इते की दिता है अपनों कि की होना चाहिदा है इज एम आर चो एक लगना है ठीक है अधे वर्बदी पहली फ़र्म देना आई एन जी ते अपना ओही ता लाया ना राम खाना खा रहा है राम इस टेकिंग मील या दूसरा सेंटेंस तुसी ले लो के ओहो ओहो नहा रहे हन नहा रहे हन बहुत वचना आगया ना दे दे आर बाथिंग दे आर बाथिंग ठीक है जी सेंटेंस दी पशान करनी पता लागया होना कि जी तुनों जी बाग दे पिछे रहा है रही है रहन ता हो कॉंटिन्यूस सेंटेंस होंदा आए ओदे विच तुसी इस जिते सिंगल यूज करना हो थे इस जिते प्लूरल हो थे आर अधे जिते मैं हो थे आई यूज करना मतल ओ ही है कि ओ हो नहीं नहा रहा है ओ हो नहीं नहा रहा है ठीक है ओ हो नहीं नहा रहा है ओ हो नहीं नहा रहा है कि हो गया है नेगेटिव सेंटेंस हो गया इदे विच तुसी की करना सिर्फ इज एम आर ओ में यूज करना है सिंगल सिंगल प्लूरल थे आई दे नार इदे क्या है और कुछ नहीं ठीक है जी वर्बदी पहली फॉर्म देना आई एन जी पूरे sentence दे विच लगेगा गल कर लेना इंटेरोगेटिव दी इंटेरोगेटिव होंदा question वाचक question वाचक sentence question वाचक की हो की ओ हो जा रहा है जा रहा है is he is he going ठीक है इस MR की लागया वाचक दे शुरू दे विच लागया इंटेरोगेटिव इंटेरोगेटिव होंदे ने प्रशन वाचक जिते कोई प्रशन पुछा जावी तब प्रशन वाचक दे विच की होंदा है इस MR जेड़े helping verb होंदे ने helping verb sentence दे starting दे विच लग जाना होंदा ठीक है जी नहीं समझ लगया एक वर दोबारा तो देखन तो बादे रिपीट करे एक वर क्लियर हो जाना ठीक है जी गल कर रहे हैं प्रफेक्ट प्रफेक्ट टेंस दी अपां प्रफेक्ट प्रफेक्ट प् चुक्का है चुकी है चुके हन प्रफेक्ट टेंस दी गल कर रहे हैं वाकदे अंतदे विच ओंदा है चुकी है चुके हन ओंदा है तो दी तुसी पिशानती करनी है कि ओहो sentence की है हो ओहो प्रफेक्ट टेंस है जिमें ओहो ओहो गा चुका है गा चुका है ठीक है गा चुक्का है ठीक है जी तह हूं एदे वचे देखो वाकदे हं पत किया गया चुक्का है खञाना वाकदे हंत लिवच आ गया गा चुक्का है एदे वच तुसी की करना है एदे विच जे single है single दे नाल तुसी use करना है has always use करना है single दे नाल helping verb has अते have यूज करना है plural दे नाल plural दे नाल use करना है have has अते have present पर्फेक्ट टेंस दी間 लग लग रहे है has, have, had दे तुसी नाम ता सुनई होंगे पर has यूज करना है have यूज करना present perfect दे विच्छ ठीक है जी has the have use हो गया has the yoga single दे नाड plural दे नाड हो गया have अते नाड तुसी यूज करने या वरबदी तीजी form एदे विच्छ तुसी ing या होर कुश्वी यूज नहीं करना ठीक है जी देखो sentence एक वार दोबारा देख देया मैं तोनो sentence मैं देता सी कि sentence कोई भी ले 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 sentence नाड हो गा चुका है ना ओहो गा गा चुका है ओहो गा चुका है ना तो ओह गा चुका है he has sing, sing, sang, sung he has sung ठीक है या ओहो गाना गा चुका है he has sung a song ठीक है single देनाड has plural देनाड have ओहो ओहो नहा चुके हन नहा चुके हन they have बात हना ठीक है जी एता गल करीया पहाँ simple sentence दी हुन गल कर लेने negative negative दे विच भी खोर कुछ नहीं simple ओही है negative दे विच single देनाड has not plural देनाड have not has not they have not वर्ब दी ती जी फॉर्म ठीक है interrogative यानि प्रशन वाच्चक दे विच single दे अगे has आ जूगा plural दे अगे have आ जूगा तुस्छी एक चीज़ा जरूर ख्याल रखना के जेड़ा जित्थे जे interrogative दे विच भी नावाच्चक आ जवे की ओहो देखो एक वर्व की ओहो school नहीं गया है मतलो इस तरह आ गया है ता मतलब ता इदा भी हो यह ना कि नहीं गया है नहीं गया है मतलो इदा मतलब भी नहीं गया school हो ता एदे विच भी तुस्ही यूज़ करना है has he has he not has not he नहीं यूज़ करना है has he not मतलब कि पहला helping verb उस तों बाद subject उस तों बाद not use करना ठीक है जी उमीद करता है ए भी थुन्ह समझ लाग गया होना मैं ए उमीद नहीं कर रहा है कि प्रेजेंट पास्ट फ्यूचर तिन्नो ही कदूज़नार लिंक ने जिस तरह मैं ओहो करवाँगा जिस तरह में दुवारा तो revise करूँगा विच्चे मतलब वीडियो दे विच्ची थोड़े सारे दमाग दे विच्च सेट हो जाने खूनर कर रहा है में आज़नों तो रहा है तो रह रही है तो रहे हैं एदे विच की होंदा कि हो जा खाना आता रहा है पर कदों तो ओहो परसों तो जा रहा है या ओहो परसों तो पढ़ रहा है परसों तो लिख रहा है कुछ भी ठीक है जी या दस दिना तो पंच दिना तो या पंच वजे तो चार वजे तो मतलब कि टाइम दिता होंद verb has been या have been single done has been plural done have been उज्ज करना है verb दी पहली फ़ाँ देना ing आपां present continuous दे विच भी ing उज्ज की था सी आपां present perfect continuous दे विच भी verb दी पहली फ़ाँ देना ing उज्ज कराँगे not उज्ज कराँगे since अते फार देखो since अते फार तुसी तो एक specific time देता हूँ specific time मतलब 5 वजे 5 o'clock 5 o'clock ठीक है 6 February डेट देती बिल्कुल fix तो नो 6 February डेट देती या तो नो fix year देता मतलब fix time देता तो नो fix time देता हूँ ठीक है जी 10 days ठीक है टू आवर्स दो कंटे तो एक fix time नहीं देता है जदो fix time नहीं देता तांपह यूज करांगे far ज़ओ आपानो fix time देता कैरे अन्य टइम ठीक है कर रहे हैं उत्यापा यूज करांगे since कि जदो अपनू टाइम या डेट कुछ ल ख़ें नहीं देता मैं नौरमल या थेट तोर तो अपनू देता ता आ पो तो यूज करांगे फार ठीक है जी अप मेन देखो सेंटेंस के में बन देने अधिसेंट्ज करांगे ओहो कलतों या ओहो पंज वजेतों पंज वजेतों पंज वजेतों पढ़ रहा है पढ़ रहा है, ठीक है ततsal इत्धे की यूज करांगे हैं ही सिंगल है, इतनी हादे यूज करांगे था झाय है हाद बीन, ही हाद बीन स्टिडिग या लर्निंग जो भी यूज करना है और वर्बदी पहली फॉर्म देना आप आई एनिजी यूज़ करांगे लर्निंग अपनो फाइव ओ क्लॉक देता क्योंकि अपनो पका टाइम देता फाइव ओ क्लॉक ठीक है जी यहाँ जिम्होन एदा सिंगल सी प्लूरल थुन देता के ओहो कलतों कलतों गा रहे हन गा रहे हन दे दे हैव बीन दे हैव क्योंकि प्लूरल आगया ना दे हैव बीन दे हैव बीन सिंगिंग फार क्योंकि प्रॉपर टाइम ने देता ना पनो कल तो रिखता कल कदों दो गीव दा फार येस्टरडे येस्टरडे ठीक है जी अमीद करता है कि एन ना कि तो नो एदे विच्छों थोड़ा या समझ लग गया होना ठीक है वाक दी तो नो पशान आ जानिया कि तो तो रहा है तो रही है तो रहे हन ठीक है helping वार भी यूज करोंगे has been या have been वर्ब दी पहली फॉर्म देना आई एन जी since या far यूज करोंगे एतना होगे simple sentence negative दे विच्छों ही has not been single देना तो सी has not been plural देनाड have not been बस एन नहीं फर्क है बाकी हो और कुछ नहीं since दे फार तो सी लोना है वर्ब दी पहली फॉर्म देना आई एन जी तो सी लोनी है ठीक है interrogative प्रशन वाच्छक प्रशन वाच्छक दे विच्छी करोंगे की ओहो जब मैं सुनता की ओहो की ओहो तो नहीं नहीं देता की ओहो इससे तो सी की यूज करना है has he has he been मतलब की has तो बाद objective उस तो बाद भी यूज करना ठीक है has to have वाग दे शुरू दे विच आ जाना के बस एही फर्क है और कुछ नहीं ठीक है simple दे विच has been या have been वर्ब दी पहली फॉर्म ना आई एन जी since ते फार negative दे विच has not been have not been interrogative interrogative मतलब pressure वाच चेक दे विच has या have वाग दे शुरू दे विच आ जाना ठीक है एक वारी चारा नो दुवारा तो देख लो present tense दी गल करिये था indefinite दे विच दा है दी है singular दे लिए first form दे ना is या is लगदा है plural दे लिए सिर्फ वर्ब दी पहली फॉर्म लगदी है do not या does not दा इस्तिमाल होंदा है negative दे विच interrogative दे विच do या does वाग दे शुरू चारा जान देने ठीक है जी present continuous दे विच रहा है रही है रहे हन helping वर्ब इस एमार यूज़न देने वर्ब दी पहली फॉर्म देना आई एन जी लगदा है ठीक है negative दे लिए is एमार देना नाट लगदा interrogative दे विच is एमार वाग दे शुरू चारा जान देने अते वर्ब दी थर्ड फॉर्म देना नाट लगदा है interrogative दे विच है या हैव वाग दे शुरू चारा जान देने perfect continuous दे विच तो रहा है तो रही है तो रही हन helping verb has been have been वर्ब दी पहली फॉर्म दा आई एन जी अते since या far लगदा है negative which has not been या have not been interrogative दे विच है या है वाग दे शुरू चारा जान दा है इत्थे खत्म हो जान दा अपना present tense होन गल कर लेने आपा past tense दी ठीक है जी past tense पास्ट टेंस दे विच दे विच देखो होन तो नो सारा असान हो जाना क्यों क्योंकि लिंक हो जाना सारा past definite दे विच की होनदा है past definite दे विच जी में present definite दे विच वाक दे आंत दे विच ओंदा सी दा है दी है दे हन एदे विच ओंदा है दासी या ता एमे आजन्दा के दासी या देसी देसन या एमे भी आजन्दा कीता ओने है कम कीता ओहो स्कूल गया ओहो स्कूल गया ठीक है ओहो स्कूल गया स्कूल गया ना जे ता ओने जितना हो स्कूल गया है फिर ता हो present perfect tense बन जन्दा अब यह प्रेजेंट प्रफेक्ट नहीं है प्रेजेंट यह पास्ट इंडेफिनेट है वह स्कूल गया पिछे आ अगया आ ए यी वाक्त देविचे ए भी आ जाना ठीक है जी इत्थे तुसी की यूज़ करना है एदे तुसी होग कुछ नहीं यूज़ करना सिर्फ वर्बदी सेकेंड फॉर्म यूज करनी है ओहो स्कूल गया ही वेंट टू स्कूल बास सिर्फ वर्बदी सेकेंड फॉर्म यूज करनी है यह देविछ और कुछ नहीं यूज करना ठीक है जी जिमें ओहो स्कूल गया चहें single होवे चहें plural होवे जो हो school गया या ओ हो ओ हो school या ओ हो गॉंदे सी मतलब मैं simple sentence लेलना ओ हो गॉंदे सी ता इते की लबाँगे दे sing, sang दे, sang, बस सिर्फ इनने sentence, दे, sang sang मतलब गॉंदे सी ठीक है जी? मतलब की जिस time past indefinite आ गया past indefinite present indefinite दे नाड मिलता जुल्दी है ओ दे विचे अपना यूज कर दे सी verb दी पहली form ओ दे नाड single दे विचे यूज कर दे सी plural दे विच्छ कल्ली वर्बदी पहली form यूज़ कर दे सी एदे विच्छ चाहे single होवे चाहे plural होवे अपमा यूज़ करांगे सिर्फ वर्बदी second form होर कुछ नहीं यूज़ करांगे ठीक है जी गल कर लेने हैं एस simple sentence से गल कर लेने negative sentence दी negative sentence दे विच्छ डेड नौड लग जाना सिर्फ और कुछ नहीं करना इत्याप यूज़ कर रहे हैं सी second form होन तो सी जिस टेम negative sentence बनोना है ओहो school नहीं गया school नहीं गया तां तो सी एदे विच्छ की करना है एदे विच्छ डेड नौड यूज़ करना है तां तो सी वर्बदी पहली form ही यूज़ करनी है he did not he did not go to school go to school ठीक है जी मतलब की जिस टेम डिड यूज़ करना तां ओस टेम वर्बदी पहली form ही यूज़ करनी है ठीक है negative sentence interrogative मतलब प्रशन वाच्छ की ओह स्कूल गया है या मतलब की ओ स्कूल गया या की ओ स्कूल जानदा सी ठीक है तां ओहो ओदे विच टीकी करना है did वाच्छ दे शुरू दे विच करना है did नूँ वाच्छ दे शुरू दे विच ला देना है अते वर्बदी पहली form यूज़ करनी है की ओहो की ओहो स्कूल गया की ओ स्कूल गया did he did he go to स्कूल go to स्कूल छीक है जी स्कूल ओहो गया या जिमें पिछे ये मैं का टेस्ट करवाए सी तो विच मैं कॉशन पुच्छ दे लाइटिंग शायद ही इस राइटिंग हाँ क्योंकि इस भी लगया है वर्वदी वैली फॉम नाल आई एएटिंग भी लगया है तो वह पड़ रहा है वह लिख रहा है ही इस राइटिंग वह लिख रहा है ठीक है जी ए हो गया अपना पास्ट इंडेफिनेट पास्ट कॉंटिनिउस वही फॉम ने वारी वारी तो न दस रहा है के सिर्फ वही चार टाइप ही ने फार्क है सिर्फ पास्ट प्रेजेंट ते फ्यूचर दा कॉंटिनिउस प्रेजेंट कॉंटिनिउस दे विख की होंदा सी रहा है रही है रहे हन पास्ट कॉंटिन्यूज दे वाक दे अंत दे वच की होगा रहासी, रहीसी, रहेसन, ओहो खा रहासी ओहो खा, रहा, सी ठीक है जी? एन नहीं है, हुण ए दे वच की होना, ए दे वच सिर्फ एन नहीं फरका है आपा प्रेजेंट कॉंटिन्यूस दे विछ की कर देसी आपा प्रेजेंट कॉंटिनूस दे विछ इस जआ मर तरह वाज़ी हूँ घर पहली ओस thou रंफी फॉर्म अएल यजिए दे विछ अपनौ ओस्च करांगे। हेल्पिंग वर्व वाजवर सिंगल देनार यूज़ करांगे अपमाँ वाज़ वाज़ सिंगल देनार यूज़ करांगे अपमाँ वाज़ वाज़ सिंगल देनार यूज़ करांगे अपमाँ वर वर प्लूरल देनार ठीक है जी सिंगल देनार वाज़ प्लूरल मतलब वह व वर अथे वर बदी पहली फॉर्म देना आई एन जी जमें ओहो ओहो स्कूल जा रहा सी जा रहा सी ताँ ही वाज ही वाज गोईंग तू स्कूल ही वाज गोईंग टू स्कूल ठीक है जी वाज गोईंग टू स्कूल या ओहो स्कूल जा रहा सी ताँ दे वर गोईंग टू स्कूल ठीक है नेगेटिव दे विच ओही वाज देना नॉट लग जाना बाकी सारे रूल सेम रहेंगे वाज नॉट प्लस वर अपधी पहली फॉर्म ना आई एन जी ओ स्कूल नहीं जा रह गे मतलब की की ओहो स्कूल जा रहा सी की ओहो की ओहो गाना गा रहा सी गाना गा रहा सी वाज शी सर्व सरी वाज ही एवी ख्याल रखना ओहो गार रहा सी या चलो इस वार अपर रहा सी ने इस वार अपर लेना है रही सी ओहो गाना गार रही सी तो वाज शी वाज़ शी सिंगिंग सिंगिंग दे सॉंग ठीक है वाज़ की हो गया बाक दे शुरू दे विच आ गया वर्ब दी पहली फॉर्म नादा आई एंजी क्योंकि कुडी सी गार रही सी था अगर के अपना ही दी जगा दे युज़ की था शी ये सारा कुश मैं तोनों शुरू ची दस से ये पहला ठीक है पास्ट कांटिन्यूज अपना कंप्लीट हो गया हुनगाल कर लेने अपा परफेक्ट डी पास्ट परफेक्ट सेंटेंस दे विच शॉरी पास्ट परफेक्ट टेंस की उन्दा परफेक्ट डी पास्ट परफेक्ट डी विच शॉरी पिशानके में करनी है एदे विच आएगा चुक्का सी चुक्के सी चुक्के सन ठीक है वाक्ड डी अन्दे विच होंदा है ओहो जिमें मैं कहांगी उसने गाना गाया सी गाया सी स्वरी मतलव जिमें हो गाना गा चुक्की सी गा चुक्की सी तक गा चुक्की सी नहो वो तक गा के हटगी सी ठीक है ता इत्थे अपमा की यूज करना है इत्थे अपमा यूज करांगे हैड अपमा परफेक्ट दे विच यूज करे सी हैज हैव अते नाल यूज़ करें इसी वर्ब दी तीजी फॉर्म प्रेज़ पास्ट प्रफेक्ट दे विच अपा यूज़ करांगे हैड हैड दे नाल यूज़ करांगे वर्ब दी तीजी फॉर्म ठीक है वर्ब दी तीजी फॉर्म ठीक है वर्ब दी तीजी फॉर्म प्रफ ठीक है जी वर्बदी थी जी फो में देना यूज करांगे जी में सेंटेंस मानलो होना सेंटेंस सिंपल बनता है था उसने मतलब उसने गाना या ओहो गाना गा चुकी सी ता इथे की बना मांगे शी शी हैड शी हैड सिंग सेंग संग संग शी हैड संग दा सौंग शी हैड संग दा सौंग ठीक है एम इन नेगेटिव दे विच्च सिर्फ हैड नौट लग जाना नाल वर्बदी तीजी फार्म लग रही है जिमे जिमे मन लो के ओहो ओहो खाना नही खा चुकी नहीं खा चुकी सी है नहीं खा चुकी का लिख कोई है नहीं खा चुकी ठीक है नहीं खा चुकी सी हाँ ता इदे विच्च की करांगे इदे विच्च आपा यूज करांगे हैड नौट नेगेटिव negative sentence हाना इदे विच यूज़ करांगे सिर्फ had not verb दी 30 फर्म she had not taken she had not taken the meal ठीक है एम इंटेरोगेटिव दे विच की होना interrogative दे विच interrogative दे विच had वाग दे शुरू चाज़ना ठीक है clear हो गया होना has have had इज़ेमार वाज़वर has have had एह अपा यूज़ होन तक कर चुक्या होन अप अगल करांगे had भी दी मतलब की past perfect continuous दी दे विच की होनदा है तो रही सी तो रही सी तो रही सी जिमे present perfect continuous दे विच उदा सी तो रही सी तो रही सी दे विच होनदा है तो रही सी तो रही सी ठीक है जी एह है दी वाक दी पशान इनना जेड़े शवदां तो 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 सी कर सकते हों उस तो वादे होन जो तो तो नो पता लाग गया कि perfect continuous है ता एदे विच आप हम हेल्पिंग वर वी यूज़ करांगे had been simple ओ ही है जिड़ा अपा present perfect दे विच देख्या सी present perfect continuous दे विच देख्या सी helping verb had been ओ दे नाड़ वर दी पहली form नाड़ since अते फार since अते फार तो नो मैं पहला भी 10 केट है since यूज़ करांगे जो दो अपनो specific time देता है 5 जो जो जे 10 अफर बरी ठीक है या कोई भी अपनो पका time देता ते जो अपनो पका time नहीं देता है 4 दिन 5 जिकांटे या 10 साल तो ओथे अपनो यूज़ करांगे far ओथे यूज़ करांगे अपनो फार ठीक है जी since अते फार मैं तो नो पिच्छे समझाई चुक्क है था ठीक है helping work भी यूज़ करना हेड भी ने जीक है hacking कोई अलग जा लेने OUT 분들 कापी time तो खा रहे हैं गा रहे हैं ना रहे हैं कान अप्मा वाक लेने है कि दश साल ना तो पढ़ रहे हैं पढ़ रहा है हुव दस सालने पढ़ रहा है तूस्ट साल नहीं दस साल नहीं है लर्निंग या स्टडिंग स्टडिंग अपार्ड दस साल देता है उन्हें पका टाइम निद्ग ताह ना अगर कि अगर कि आप वहांगे फार, फार, टैन इयर्ज, या कोई होर सेंटेंस, तुसी जेड़े भी है, मतलब जेड़े भी, बारां दे बारां टॉपिक नहीं नहीं नाल दे सेंटेंस, अपने दमाग देवेच या किसे, अठमी, दसमी, बारमी दी कताब देवेच हो, एह वाग तुसी बना के द अखो, पंच वजेतों, आ रही सी, शी, नहीं आ रही सी, पंच वजेतों, नहीं आ रही सी, she had not had not been coming coming होनो पंच वज़े देता since since five o clock ठीक है मिलता जुल दी है present perfect continuous नाल मिलता जुल दी है इन टेरोगे टे मतलो प्रशन वा चक दी ओदे विच की होना है ओदे विच है had वाकदे शुरू दे विच आ जाना ठीक है जी में की हो कल तो ही रो रहा है had he been weeping far क्योंकि अपन प्रॉपर पूरा टाइम ने दे था सिर्फ कल कहा नॉर्मली ता उदेली यूज करांगे far far yesterday ठीक है होना अपने को लिबार जाना future यानि पो एककाल गाल कर लेना future दीवी सबतों पहला future indefinite future indefinite दी पिशान की है वाकदे आंत दे विच आएगा गा गेगी मतलों करेगा करेगी करन गे नौन गे गान गे सौन गे ठीक है या सौयेगा या पड़ेगा वाकदे आंत दे विचे simply sentence बढ़ना जिमें की ओ स्कूल जाएगा ठीक है ता एदे विच तुस प्लूरल दे ली यानि की बहुत वाचन दे ली शेल ठीक है नाड ही यूज करनी है वर्बदी फरस्ट फॉर्म सिंपली वर्बदी फरस्ट फॉर्म देख हुझ में sentence बढ़ने दे विचे simple sentence के में बढ़ना ओहो स्कूल जाएगा ओहो स्कूल जाएगा जाएगा या जाएग ठीक है ताह ये विचे की यूज करांगे अपाँ ओहो ही विल सिंगल है ना ताह विल गो तू स्कूल फिक है शिंपल सेंडेंस एव बढ़ना गल कर ले ना नेगेटिव दी नेगेटिव दे विचे simply विल नॉट सिंगल दे नाल सिंगल दे नाल विल नॉट अते प्लूरल शेल नॉट ठीक है विल नॉट ते शेल नॉट वर्पधी पहली फॉर्म की ओ स्कूल नहीं जावेगा की ओ स्कूल मतलब स्वारी ओ स्कूल नहीं जावेगा नहीं जावेगा था ही विल नॉट ही विल नॉट गो टू स्कूल ठीक है ये हो गया नेगेटिव सेंटेंस तीसर बन देने interrogative sentence interrogative interrogative दे विच की ओह स्कूल जाएगा की ओह स्कूल जावेगा इदे विच will बाक दे शुरू चाजाना negative दे नाली बना के देख देख देना की ओह स्कूल नहीं जाएगा की ओह स्कूल नहीं जाएगा नहीं जाएगा ताँ will he will he not गो टू स्कूल गो टू स्कूल ठीक है जी एक अल हुई अपनी फ्यूचर इंडेफिनेट दी वाक दे आंद दे विच गागेगी ठीक है helping verb will single दे नाद प्लूरल दे नाद शेल नेगेटिव दे विच विल नाद ते शेल नाद इंटारोगेटिव मतलब प्रशन वाचेक दे विच विल शेल वाक दे शुरू दे विच आ जाना ठीक है गल कर लेनेया future continuous tense दी continuous मतलब की जड़ा चल रहा है वाक दे अंद विच रहा है रही है मतलब सरी वाक दे अंद विच आएगा रहा होएगा या रही होएगी या रही होएगी या रही होँगे स्कूल जा रहे होँगे ओहो खाना खा रहे होँगे ठीक है ओहो पढ़ रहे होँगे या ओहो पढ़ कियोंकि वदे विची तुसी देखोंगे कि यदे παर घ्रप टेश्य ओनेठी फ्यूचर ईक्ण içणल के में लिंक ओढ़ यंजी लगद ए पास्ट कॉंट्व यस लेख सभा कि वाजब न॥ा सब्सक्वण गदेख कि में एकृूंकि लिंक बड़ाएं यह वी फ्यूचर कॉंटिन्यूज दे विच विल भी ते शेल भी हेल्पिंग वर्ब यूज़ूंदे ने वर्ब दी पहली फॉर्म दे नाल यूज़ूंदा आई एन जी ठीक है तिन्नों दे ही तिन्नों एक दूजे नाल लिंक थोंडूं बिल्डेंगे ठीक है ता एद जिमें सेंथेंस बनाखे देख ले नेया अपने सेंथेंश बन गया ओहो पढण रहे होणगे प्लूरल लेया मैं है ओहो पढ़ रहे होणगे यूज गजे विल भी दे शेल भी plural है न दे शेल भी learning या studying जो भी ठीक है जी वर्ब दी पहली फॉर्म नाल ing आ गया शेल भी ठीक है negative दे विच्च will not be की ओहो नहीं पढ़ रहे होंगे sorry ओहो नहीं पढ़ रहे होंगे they they will sorry मैं बार बार दे नाल भी यूज़ करते हूँ they shall not be they shall not be studying या learning ठीक है जी negative दे विच्च shall not be they will not be दोन्हों आ जानगे ठीक है interrogative दे विच्च की होना will ते shall वाक दे शुरू चा आ जाना की हो की ओहो नहीं जा रहे होंगे की हो नहीं जा रहे होंगे shall they shall they not इस तरह वरना shall they not be देखो shall they not be ये इते की ओहो जा रहे होंगे ता इते हम दे शेल दे बी ठीक है not be going shall they not be going ठीक है जी present continuous तो बाद आप अंगल कर लेने है present perfect प्रेंस दी present perfect वाक दे आन्त दे विच्च चुका है चुकी है चुके होनगे sentence दे आन्त दे विच्च होना के हो ओहे का मा ख़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़ विच भी तीजी फर्म यूज़न दी सी, future perfect दे विच भी जेडे चुक्का, चुक्के, चुक्की अले sentence बन देने, उनना दे विच वर्ब दी तीजी फर्म ही यूज़न आँ, ठीक है जी, जे में sentence ले ले लेना मैं, ओहो, ओहो, खाना खा चुक्के होनगे, खाना खा चुक्के होनगे, ठीक है, plural sentence ले मैं, क्यों खाना खा चुक्के होनगे, दे शेल हैव, शेल हैव, तीसरी फर्म, टेक, टेकन, दे शेल हैव टेकन, दे शेल हैव टेकन, देर मील या मील, ठीक है जी, दे शेल हैव टेकन देर मील, नेगेटिव दे विच की होना, नेगेटिव दे वर्ब दी तीजी फॉर्म नाल लगनी ही लगनी है थर्ड फॉर्म वर्ब इंटेरोगेटिव दीज की होना विल शेल वाक दे शुरू चाजाना की ओहो की ओहो नहीं जा चुके होनगे शेल दे शेल दे नौट हैव शेल दे नौट हैव शेल दे नौट हैव गॉन ठीक है जी विल हैव ते शेल हैव दा ख्याल रखना है प्रेजेंट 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 दे विच भी अपन यूज कर दे सी since for दे विच भी यूज करांगे वर्ब दी पहली फॉर्म ना इन जी यूज कर दे सी दे विच भी लगांगे दे विच हेल्पिंग वर्ब जिडे लगने ने ओ लगने ने will have been shall have been present sorry future indefinite दे विच सिर्फ विल शैल। future continues दे विच will be shall be future perfect दे विच will have shall have ति future perfect continues दे विच will have been ते शैल है बीन singular दे नाल singular दे नाल will have plural दे नाल shall have ठीक़े जी shall have been sorry will have been ते शैल है बीन sentence बनेगा oke हो नेगेटिव बना रहा है मैं कल तो नेगेटिव की लोन आपाँ विल नॉट है बीन कल तो नहीं पड़ रहे होंगे ठीक है कल तो हों कल तो पक्का टाइम ने ता आपनों सिंस ते फार के मैं यूज कर देंगा तो नो मैं पिछे भी दसेया कि सेफ़र स यूज कर थेयां जढ़ों मतलब सिंसस जदूपान प्रोपर पका टाइम देता 5 वजे 4 वजे 10 तरीक मतलब। डेट देट 2010 तरीक या रपकदल ł थेक है ते फार यूज कर तता अपकन temporary जा time देता ताप एदे लिए यूज़ करना है for कल तो नहीं पढ़ रहे होंगे plural है they shall they shall not have been have been learning learning for yesterday they shall not have been learning for yesterday ठीक है जी clear होन अपगल कर लेने negative negative दे विच थोन दसी जुक्या future interrogative interrogative मतलब जेडे pressure वाच चकने ओदे विच will they shall वाख दे शुरू दे विच आ जाना जिमें तोन पिछे दास के हटे है will they not be will they sorry will they not have been will they not have been होना है या will they have been ठीक है मतलब will तो बाद subject ओना उस तो बाद अगे है भी तुसी यूज करना ठीक है दोस्तो सारा tense chart लिखके बना ले हो मैं तो नूँ एक वार short videos वीडियो दे बना के दसुंगा कि तुसी tense chart बनावना के में हा मैं तो नूँ अपना tense chart भी टेलिग्राम चैनल दे जरूर शेयर कर दूँगा क्योंकि टेलिग्राम जेस टेम तुसी tense chart बना के उनू तो तुसी पढ़के देखोंगे ना एक वार तो नूँ पता लगए ना कि मतलब तेन्स जेड़े तिन्नों ही टेन्स पास्ट प्रेजेंट ते फ्यूचर के में एक दूँ जिनल लिंक हों देने जे एक वार सारा tense chart तो टे दमाग देविच बैठ गया ता मानलो थोड़ी 35-40% जेड़ा English ता पोर्षन है हो कावर हो जाना ठीके दोस्तों वीडियो नो लाइक कर देओ शेर कर देओ नमे जुड़े बच्चे चैनल नो सब्सक्राइब कर लेओ अते और अले पेपरने दियार इदली साड़ी चैनल ना ज़रूर जुड़े रहो साश्रीकाल जी